दोस्तों ये मैं आपको बता दूं कि ये ऑफलाइन माध्यम से फॉर्म भरा जाएगा, इसीलिए ये जो यहाँ पर आप फॉर्म देख सकते हैं जो कि नोटिफिकेशन के लास्ट में, ये एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है। तो क्योंकि इसका जो ऑनलाइन फॉर्म होता है ये काफ़ी मुश्किल से मिलता है, इसीलिए आप एक काम करें कि आप ये नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लें पूरा और इसी की कटिंग का आप यूज़ कर सकते हैं अपने फॉर्म को फिलअप करने के लिए। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं, पहले ओवरव्यू ले लेते हैं इस नोटिफिकेशन का और उसके बाद वापस इस नोटिफिकेशन पर आएंगे और आगे की इंफॉर्मेशन हम यहाँ से दोबारा से लेंगे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया, इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी की गई है। Group Y एयरमैन के पदों के लिए ये भर्तियां की जा रही हैं। स्पोर्ट्स से जुड़े हुए कैंडिडेट्स ही केवल इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि एयरमैन ग्रुप एक्स और वाई की भर्तियां जुलाई महीने में निकाली जा चुकी थी और उनकी भर्तियां पूरी तरीके से संपन्न हो चुकी हैं। अब जो वैकेंसीज निकाली गई हैं ये सिर्फ और सिर्फ Sports Quota से जुड़े हुए कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। ऑल इंडिया लेवल की ये भर्तियां होती हैं दोस्तों, आप देश के किसी भी हिस्से में इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और देश के किसी भी हिस्से में रिक्रूटमेंट की जा सकती है। मेंटली आपको प्रिपेयर रहना है, देश भर में इन जॉब्स के अंदर घूमना होता है, तो आप मेंटली इस चीज़ के लिए तैयार रहें। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बताएं तो दोस्तों कभी भी आपने नोटिस किया होगा एयरफोर्स की तरफ से नंबर ऑफ वैकेंसीज कभी भी डिस्क्लोज नहीं की जाती हैं। वही यहां पर भी किया गया है, इस नोटिफिकेशन के साथ भी किया गया है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज इसमें डिस्क्लोज नहीं की गई हैं। लेकिन अपने सूत्रों के आधार पर और जो भी पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड रहा है उसके आधार पर अगर मैं दोस्तों आपको बताऊं तो तकरीबन 800 से 1000 ये कैंडिडेट्स, स्पोर्ट्स से जुड़े हुए कैंडिडेट्स तकरीबन हर दो साल में एक बार ये लेते हैं एयरफोर्स में और अलग-अलग स्पोर्ट्स इवेंट्स में। जितनी variety of sports air force की तरफ से निकाली जाती है, ये मैं आपको बता दूं दोस्तों, वो किसी भी और गवर्नमेंट जॉब के अंदर उतनी सारी वैरायटीज़ नहीं निकाली जाती हैं। तो आइए दोस्तों जरा एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन से स्पोर्ट्स इवेंट्स हैं इस एयरफोर्स की जॉब के अंदर। तो पहली जो इसमें इवेंट आ रहा है, athletics, basketball, boxing, cricket, cycle polo, cycling, football, golf, gymnastics, hockey, kabaddi, और काफ़ी कैंडिडेट्स कबड्डी का वेट भी कर रहे थे स्पोर्ट्स इवेंट में, lawn tennis, shooting, squash, swimming and diving, volleyball, water polo, weight lifting और आखिरी में रेसलिंग। तो दोस्तों ये थे वो सारे के सारे स्पोर्ट्स इवेंट जो काउंट किए जाने वाले हैं इस एयरफोर्स की Sports Quota की वाई कैटेगरी की भर्ती के लिए।
क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं अब दोस्तों। जो क्वालिफिकेशन है उसमें ये बारहवीं पास कैंडिडेट्स इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन कुछ केसेस में दसवीं पास कैंडिडेट्स भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके लिए हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर जाएंगे और देखेंगे कि कौन-कौन सी कंडीशंस हैं जहां पर दसवीं पास कैंडिडेट्स भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा एज लिमिट या आयु सीमा की बात की जाए तो 18 से 21 साल तक के कैंडिडेट्स इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ ही एक और इंपॉर्टेंट चीज़ भी आपको याद रखनी है कि 16 से 25 साल तक के कैंडिडेट्स भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। वो किस कंडीशन में कर सकते हैं वो भी मैं आपको भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में बताऊंगा। ये और कुछ भी लॉजिक नहीं है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ स्पोर्ट्स अचीवमेंट पर निर्भर करता है कि आपने कौन सा स्पोर्ट्स में आपकी अचीवमेंट क्या है, अचीवमेंट के बेसिस पर आपकी एज में और एजुकेशन क्वालिफिकेशन में रिलैक्सेशन दी जाने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं तो फील्ड ट्रायल और आपका जो स्पोर्ट्स में अचीवमेंट रहा है, इन दो मुख्य तौर पर इन दो चीज़ों के बेसिस पर मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और रिक्रूटमेंट की जाएगी। तो आपको एक तो अपने ट्रायल के लिए अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, दूसरा जो आपके स्पोर्ट्स अचीवमेंट के सर्टिफिकेट्स हैं दोस्तों उनको ज़रा संभाल करके रखना है, क्योंकि उनका यहाँ पर बहुत बड़ा रोल प्ले होने वाला है। सैलरी की बात कर लेते हैं दोस्तों। वैसे तो जो सैलरी ये लोग दे रहे हैं वो दे रहे हैं छब्बीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ प्लस अलाउंसेस। लेकिन मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ दोस्तों कि ये जो एयरफोर्स की जॉब होती है स्पेशली और डिफेंस की जॉब्स होती हैं, इसमें जो अलाउंसेस होते हैं वो किसी भी और स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब से ज़्यादा अच्छे और बेहतर होते हैं। तो इसीलिए ये जो अमाउंट आपको इन हैंड पर मंथ पड़ेगा वो बड़ा ज़बरदस्त पड़ेगा। आप दोस्तों बिल्कुल इसके लिए आंख बंद करके अप्लाई कीजिए और अगर आपका इसमें हो जाता है तो इससे अच्छी और कोई बात नहीं हो सकती। परमानेंट ये जॉब है दोस्तों, कोई कॉन्ट्रैक्ट बेसिस या टेम्परेरी जॉब नहीं है जो कि मार्केट में देखने को मिलता है आजकल, ऐसा कुछ भी यहाँ पर नहीं है। करियर एकदम से सेट है अगर आप इसकी, आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो। आज ही की तारीख से आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। 5 अक्टूबर 2019 से इसके लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं और 25 अक्टूबर 2019 इसके लिए लास्ट डेट है। अब मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि ये लास्ट डेट किस तरीके से डिसाइड की गई है। एक्चुअली आज शनिवार का दिन है, सैटरडे है, 5 अक्टूबर 2019 और आज के दिन एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ मार्केट में आता है। आज ही के एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पेज नंबर 12 पर यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अब इस नोटिफिकेशन के लास्ट में लिखा हुआ है कि candidates can apply within 21 days from the publication of this ad in employment news.
तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आज की तारीख में नोटिफिकेशन जारी किया गया। अगर आज से आप 21 दिन लगाते हैं आज के दिन को मिला करके, तो 25 तारीख आपके लिए इसके लिए लास्ट डेट बनती है। उसी के आधार पर ये 25 अक्टूबर 2019 हमने लास्ट डेट इसमें मेंशन की है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो दोस्तों कुछ भी एप्लीकेशन फ़ीस इसमें नहीं रखी गई है, कोई आवेदन शुल्क नहीं है इसके लिए, टोटली फ्री है सभी के लिए फॉर्म, सिर्फ आपको आवेदन करना है। एप्लीकेशन मोड इसमें ऑफलाइन रहने वाला है, ऑफलाइन माध्यम से आपको इसके लिए आवेदन करना है। एड्रेस नोटिफिकेशन में दिया गया है, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर दे दिया है। ऑफिशियल वेबसाइट www.airmanselection.cdac.in है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं दोस्तों कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं है, ये अभी एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी किया गया है। उम्मीद करते हैं कि आज या कल में ऑफिशियल वेबसाइट पर भी इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। तो आइए दोस्तों अब चलते हैं ज़रा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में और देख लेते हैं और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर रखे गए हैं। ये देखिए दोस्तों, इस वक्त ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आपकी स्क्रीन पर, और नोटिफिकेशन का आर्टिकल वन में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ इंफॉर्मेशन मेंशन की गई है, और वो ये है कि जो मेल कैंडिडेट्स हैं केवल वो ही इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। फीमेल कैंडिडेट्स या महिलाओं के लिए ये वैकेंसीज नहीं निकाली गई हैं। तो ये एक थोड़ी इम्पोर्टेंट और थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग चीज़ है इस नोटिफिकेशन से जुड़ी हुई। वेन्यू की बात की जाए जहां पर ट्रायल होंगे तो वो भी यहां पर मेंशन कर दिया गया है दोस्तों। न्यू दिल्ली में वेलिंगटन कैंप है एयरफोर्स स्टेशन बेस पर, जहां पर ये कंडक्ट किया जाएगा और 18 नवंबर 2019 से लेकर के और 23 नवंबर 2019 तक ये ट्रायल्स और ये कैंप वहाँ पर लगा रहेगा, जहाँ पर ये रिक्रूटमेंट की पूरी प्रोसीजर की जाएगी। दिनों के आधार पर भी कौन-कौन से इवेंट होंगे वो भी नोटिफिकेशन में मेंशन कर दिया गया है। सबसे पहले दिन यानी कि 18 नवंबर 2019 को असेंबली बनाई जाएगी और वहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम किया जाएगा। इसके बाद फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी वहां पर कंडक्ट किया जाएगा। दूसरे दिन स्पोर्ट्स के ट्रायल्स कंडक्ट किए जाएंगे और छटनी की जाएगी। तीसरे दिन जो छटनी करके कैंडिडेट्स आ जाएंगे उनका ट्रायल किया जाएगा दोबारा से, और चौथे और पांचवें दिन मेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाएगा जो फाइनली सेलेक्ट कैंडिडेट होंगे उनका। तो ये कुल मिलाकर के पांच दिनों में पूरी की पूरी रिक्रूटमेंट संपन्न की जाएगी। इसके अलावा हाइट जो मेंशन की गई है इसमें वो एक सौ बावन सेंटीमीटर मिनिमम हाइट इसमें मेंशन की गई है।
आइए दोस्तों, अब जरा स्पोर्ट्स अचीवमेंट या एलिजिबिलिटी की देख लेते हैं, कंडीशंस क्या क्या हैं। तो सबसे पहले तो टेंथ प्लस टू कैंडिडेट्स इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अभी टेंथ कैंडिडेट्स के लिए क्या कंडीशन दी गई है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब स्पोर्ट्स अचीवमेंट की बात करें, नोटिफिकेशन में कुल मिलाकर के तीन रोज़ दी गई हैं और तीनों रोज़ में अलग-अलग कंडीशंस रखी गई हैं। सबसे पहली जो कंडीशन रखी गई है वो ये रखी गई है कि अगर आपने रिप्रेजेंट करा है कंट्री को जूनियर या फिर सीनियर इंटरनेशनल मीट्स में, ऊपर के दिए गए सभी गेम्स में, किसी भी गेम्स में, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। रिप्रेजेंट अगर आपने कंट्री को करा है जूनियर या सीनियर इंटरनेशनल इवेंट के अंदर, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट में मेंशन किया गया है कि अगर आपने मिनिमम स्टैंडर्ड कम से कम फिफ्थ तक, यानी कि पांचवी पोजीशन कम से कम प्राप्त की है जूनियर नेशनल चैंपियनशिप में, या फिर अगर आपने रिप्रेजेंट करा है स्टेट को उसमें पांचवी पोजीशन प्राप्त करी है, या किसी यूनिट को रिप्रेजेंट करा है उसमें कम से कम पांचवी यूनिट आपने पांचवी पोजीशन प्राप्त करी है, या फिर अगर आपने सीनियर नेशनल चैंपियनशिप या फिर इंटर यूनिवर्सिटी चैंपियनशिप में कम से कम पांचवी पोजीशन प्राप्त करी है, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद आ जाता है दोस्तों थर्ड रो, जिसमें कि टीम इवेंट से रिलेटेड गेम्स के बारे में बताया गया है कि अगर आपने रिप्रेजेंट करा है स्टेट को जूनियर नेशनल चैंपियनशिप्स में, या फिर national school tournament conducted by school games federation of India, यानी कि एस जी एफ आई की तरफ से कंडक्ट किए जाने वाले गेम्स में अगर आपने पार्टिसिपेट करा है, रिप्रेजेंट करा है, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के ये तीन कंडीशंस हैं दोस्तों, जिनमें से किसी एक कंडीशन को अगर आप सेटिस्फाई कर देते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पर मेंशन की गई है कि अगर आप क्रिकेट के गेम से आवेदन कर रहे हैं तो सिर्फ वही कैंडिडेट्स इसके लिए आवेदन कर सकते हैं जो कि अंडर 19 खेले हुए हैं, या फिर अंडर 23 खेले हुए हैं, या फिर रणजी ट्रॉफी खेले हुए हैं, दिलीप ट्रॉफी खेले गए हैं, या फिर देवधर ट्रॉफी जिन्होंने खेली है, या फिर इससे हायर लेवल पर अगर वो खेले हैं तो वो ही कैंडिडेट्स केवल इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा शूटिंग गेम के लिए मेंशन करा गया है कि अगर आपकी ट्वेंटियथ रैंक है, नेशनल रैंकिंग अगर आपकी मिनिमम ट्वेंटी है, ट्वेंटी या उससे कम है, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसके साथ ही इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन या फिर नेशनल मेडल है अगर आपके पास, तो भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो अगर आप नेशनल लेवल पर आपने कोई मेडल जीत लिया है तो भी आप शूटिंग के इवेंट से आवेदन कर सकते हैं, या फिर अगर आपने कंट्री को रिप्रेजेंट करा है किसी इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन अगर आपने करा है तो भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब आ जाते हैं दोस्तों एक नए इशू पर, जो कि मैंने आपको बताया था कि किस कंडीशन में दसवीं पास कैंडिडेट्स भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं या जो बारहवीं पास नहीं है वो भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, और वो कौन सी कंडीशन है जिसमें कि सोलह से पच्चीस साल तक के कैंडिडेट्स भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो देखिए दोनों, ये दोनों ही कंडीशंस के लिए यहाँ पर मेंशन करा गया है। एलिजिबिलिटी के टेबल के नीचे मेंशन किया गया है कि जो कैंडिडेट्स ने इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन करा है या फिर नेशनल लेवल पर उन्होंने मेडल जीता है, ऐसे कैंडिडेट्स को नेशनल लेवल पर मेडल का मतलब है फर्स्ट, सेकंड या थर्ड पोजीशन अगर आपने प्राप्त करी है, तो ऐसे कैंडिडेट्स को अगर उन्होंने ट्वेल्थ नहीं भी किया है तो भी वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, या फिर अगर वो 21 साल से ज़्यादा के कैंडिडेट हो गए हैं एज वाइज तो भी वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उनके लिए मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है 25 साल और मिनिमम एज लिमिट रखी गई है 16 साल। तो इन चीज़ों का दोस्तों आपको विशेष ध्यान रखना है, इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन या फिर नेशनल लेवल पर मेडल विनिंग परफॉर्मेंस। तो अब आपने देख लिया दोस्तों कि वैसे तो 21 साल एज लिमिट रखी गई है, मैक्सिमम एज लिमिट 21 साल, लेकिन 16 से 25 साल का भी एज ग्रुप का कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकता है। किस कंडीशन में कर सकता है वो मैंने आपको बता दिया है। डॉक्यूमेंट्स जो जो रिक्वायर्ड हैं उसकी भी डिटेल यहाँ पर दी गई है दोस्तों। सभी आपके जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और आपके स्पोर्ट्स से जुड़े हुए डॉक्यूमेंट्स हैं उन सब की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी रखनी है। और इसके साथ पासपोर्ट साइज फोटो का आपको विशेष ध्यान रखना है दोस्तों। अपना नाम ब्लॉक लेटर्स में और उसके नीचे अपनी डेट ऑफ बर्थ एक ब्लैक बोर्ड पर लिख करके और उसको अपनी चेस्ट पर रख करके आपको सामने से पासपोर्ट साइज फोटो खिंचानी है। यही फॉर्मेट में फोटोग्राफ्स मांगे गए हैं, तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है दोस्तों। इसके अलावा नोटिफिकेशन के लास्ट में पूरा फॉर्मेट दिया गया है दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म का, आ, वो सारे सर्टिफिकेट्स का भी फॉर्मेट दिया गया है। इसी फॉर्मेट को आपको फॉलो करना है और चाहे तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके और यहाँ से कटिंग लेकर के इसी में भी अपनी इन्फॉर्मेशन भर सकते हैं, वो भी बिल्कुल वैलिड है। इसके अलावा एक ब्लैंक एनवलप भी आपको अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ अपना एड्रेस ऊपर उसके लिख के और वो पोस्ट करना है। आगे का जो भी फर्दर कम्युनिकेशन होगा रिगार्डिंग कॉल लेटर्स वो उसी एनवलप के माध्यम से आपके घर तक लेटर आएगा, तो उस चीज़ को भी आपको इसमें ध्यान रखना है। अब जो एड्रेस आपको रखना है दोस्तों एनवलप के ऊपर वो है, सबसे ऊपर आपको एनवलप के सेंटर में ऊपर लिखना है outstanding sportsman for group Y trade, sports discipline applied for, उसके बाद लाइन है तो यहाँ पर आपको स्पोर्ट इवेंट लिखना है, किस इवेंट से रिलेटेड आप इसके लिए आवेदन कर रहे हैं। और उसके बाद secretary air force sports control board, C O air force station new Delhi, race course new Delhi double one triple zero three, ये वो एड्रेस है दोस्तों जिस पर आपको इसे पोस्ट करना है। तो दोस्तों ये थी कुछ मेन इंफॉर्मेशंस जो इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड हमने आपको दी। अगर आपको फर्दर कोई डाउट है तो आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी आपको रिप्लाई करें। और दोस्तों इस पूरी रिक्रूटमेंट के लिए काफ़ी टाइम से वेट हो रहा था और मैं कोशिश कर रहा है कि मैंने जल्दी से जल्दी मैं वीडियो बनाऊँ और आज ही नोटिफिकेशन आई और आज ही मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बना दी है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है आगे और भी अच्छा काम करते रहने के लिए। कल इसी वक्त हम दोबारा हाजिर होंगे एक नई वैकेंसी, एक नई रिक्रूटमेंट के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।